ब्रह्म ज्ञान का प्रकाश, Day 2। गायत्री मंत्र का पहला अक्षर तत् ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति और उसके प्रचार की सीख देता है। पिछले ऑडियो में हमने सीखा था नास्तिक किसे कहते हैं और कितने प्रकार के होते हैं। आइए क्रमशः आगे। ईश्वर भक्ति का जितना ही अंश जिसमें होगा वह उतने ही दृढ़ विश्वास के साथ ईश्वर की सर्वव्यापकता पर विश्वास करेगा, सब में प्रभु को समाया हुआ देखेगा। आस्तिकता का दृष्टिकोण बनते ही मनुष्य भीतर और बाहर से निष्पाप होने लगता है। अपने प्रियतम को घट घट में बैठा देखकर वह सबसे नम्रता का, मधुरता का, स्नेह का, आदर का, सेवा का, सरलता, शुद्धता और निष्कपटता में भरा हुआ व्यवहार करता है। भक्त अपने भगवान के लिए व्रत, उपवास, तप, तीर्थ यात्रा आदि द्वारा स्वयं कष्ट उठाता है और अपने प्राणवल्लभ के लिए नैवेद्य, अक्षत, पुष्प, धूप, दीप, भोग, प्रसाद आदि कुछ न कुछ अर्पित किया ही करता है। स्वयं कष्ट सहकर भगवान को कुछ समर्पण करना पूजा के संपूर्ण विधि विधानों का यही तथ्य है। भगवान को घट घट वासी मानने वाले भक्त अपनी पूजा विधि को इसी प्रकार आधार पर अपने व्यावहारिक जीवन में उतारते हैं। वे अपने स्वार्थों की उतनी परवाह नहीं करते, खुद कुछ कष्ट भी उठाने पड़े तो उठाते हैं, पर जनता जनार्दन को, नर नारायण को अधिक सुखी बनाने में वे दत्त चित्त रहते हैं। लोक सेवा का व्रत लेकर वे घट घट वासी परमात्मा की व्यावहारिक रूप से पूजा करते हैं। ऐसे भक्तों का जीवन व्यवहार बड़ा निर्मल, पवित्र, मधुर और उदार होता है। आस्तिकता का यही तो प्रत्यक्ष लक्षण है। पूजा के समस्त कर्म कांड इसीलिए हैं कि मनुष्य परमात्मा को स्मरण रखे, उसके आस्तिक अस्तित्व को अपने चारों ओर देखे और मनुष्योचित कर्म करे। पूजा अर्चना, वंदना, कथा, कीर्तन, व्रत उपवास, तीर्थ आदि सबका प्रयोजन मनुष्य की इस चेतना को जागृत करना है कि परमात्मा की निकटता का स्मरण रहे और ईश्वर के प्रेम एवं श्रद्धा द्वारा लोक सेवा का व्रत रखे और ईश्वर के क्रोध से डरकर पापों से बचे। जिस पूजा उपासना से यह उद्देश्य सिद्ध न होता हो वह व्यर्थ है। जिस उपाय से भी पाप से बचने और पुण्य में प्रवृत्त होने का भाव जाग उठे वह उपाय ईश्वर भक्ति की साधना ही है।
ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति का मार्ग। संसार के अधिकांश दुखों का कारण सांसारिक विषयों की कामनाएं और भोगलिप्सा ही होती हैं। इससे पीड़ित व्यक्ति के लिए वास्तव में यह संसार दुख कानन है। दुख से घिरे हुए व्यक्ति के अंदर केवल एक ही विचार कार्य करता है कि वह निरीह और घृणास्पद है। अन्य व्यक्ति न उसके प्रति आकृष्ट होते हैं और न हार्दिक संवेदना ही प्रकट करते हैं, और तो और उसका स्वयं अपने ही ऊपर से विश्वास हट जाता है। बात यही है कि दूसरों से न उसे सहायता मिलती है और न सांत्वना ही, पर उसके मन से यह बात अलग नहीं होती कि शायद किसी अन्य व्यक्ति द्वारा उसे दुख से छुट्टी मिल जाए। दुख के अवसर पर मन से किसी प्रकार की सहायता नहीं मिलती, क्योंकि उसकी अंतर्गत अनर्गल इच्छाएं ही दुख उत्पन्न करती हैं। इच्छाओं से उत्पन्न सुख का तो वह आलिंगन करता है, पर दुख के उपस्थित होने पर उसकी कुछ सुने बिना ही वह उसे भगा देना चाहता है। परिस्थितियों के अनुकूल होने पर यदा कदा उसे अपनी चाल में सफलता मिल जाती है, पर बुद्धि निस्सहाय होकर सुसुप्ति अवस्था में चली जाती है तथा दुख के विषय पर गंभीर विचार करने में असमर्थ हो जाती है। मन के चक्र में फंसा हुआ प्राणी इस प्रकार अधिक काल तक दुख भोगता रहता है। एक के बाद दूसरा, इस प्रकार कितने ही जीवन ऐसे ही नष्ट हो जाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दुख की घड़ी उपस्थित होने पर उस पर विचार करते हैं और सत्संग का आश्रय लेते हैं, लेकिन अधूरे विचार और बाहरी सत्संग से उन्हें लाभ नहीं होता, क्योंकि उसमें भी दुख भोगने के अतिरिक्त उनका कोई दूसरा अभिप्राय नहीं होता। दुख पर विचार करते समय या सत्संग के अवसर पर उनका पूरा मन वहां नहीं रहता। उनका मन सदा इधर-उधर भटकता रहता है और दूसरों की बातों में दुख से छुटकारा पाने के लिए समाधान खोजता है, जो उसे कभी नहीं मिलता है। कारण वह अपने इंद्रिय सुखों को छोड़ता नहीं चाहता। दुख के अवसर जीवन में बार-बार आते हैं और जब जब आते हैं तब तब मनुष्य को गहरी चोट पहुंचाते हैं। मनुष्य उससे तिलमिला उठता है, रोता और चिल्लाता है, पश्चाताप करता है और उसके मन में भोगों से मुंह मोड़ने की भी इच्छा होती है, लेकिन पुरानी आदत अवसर आने पर उसे भोग भोगने के लिए पुनः प्रवृत्त कर देती हैं और उसका पूर्व का प्रत्यय मंद पड़ जाता है। वास्तव में उसका यह दुख भी प्रताड़ना ही है। किसी कार्य के प्रति सच्चे दुख के से सजगता उत्पन्न होती है। यदि ऐसा ना हो तो समझो कि दुख का उसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ा है।
दुख से यदि मनुष्य नहीं संभला तो संसार में ऐसी कोई शक्ति नहीं है जो उसे सत्पर पर ले जा सके। जिस मनुष्य ने जिंदगी की बातों को अर्थात उसके सुख दुख को भली प्रकार समझ लिया और जिसके मन में दुखों से छुटकारा पाने की तीव्र इच्छा उत्पन्न हो गई है, उसे जीवन पर्यंत सत्संग करते रहने की कोई आवश्यकता नहीं रह जाती। सत्संग से बहुत कम लाभ उठाने वाले वे ही व्यक्ति होते हैं जो सदा सत्संग करते रहते हैं, लेकिन अपने को समझने की कभी कोशिश नहीं करते। अन्य सोसाइटियों की भांति सत्संग भी उनके लिए वार्तालाप करने का एक साधन हो जाता है। कहीं दो घड़ी बैठकर वहां भी वे अपना मन बहला लिया करते हैं। ऐसे लोगों के अज्ञान का जल्दी अंत नहीं होता। जीवन की किसी बात को सम्मुख रखकर जिसको कि समझने की उसे अत्यधिक आवश्यकता है, यदि वह किसी संत के पास जाता है तो संभव है कि उसे अल्पकाल के सत्संग से ही बहुत बड़ा लाभ हो जाए। लेकिन जो केवल बात सुनने एवं समय बिताने की गरज से सत्संग करता है, उसे बहुत कम और देरी से लाभ होता है। सत्संग का अभिप्राय है मार्ग में किसी बाधा के आ जाने पर उसका समाधान कर लेना। हर बात को समझते और साधते हुए उपस्थित होने पर सत्संग से लाभ उठाते हुए जीवन को ले चलने पर मार्ग सुगम हो जाता है। मनुष्य का जीवन एक वाटिका है। वाटिका को अच्छी दशा में रखने के लिए उस पर सब ओर से निगाह रखनी आवश्यक है। उद्यान के सौंदर्य को नष्ट कर देने वाली कोई चीज यदि बीच में उग आती है तो चतुर माली उसे तुरंत उखाड़ कर फेंकता है। बाग देखने में यदि अच्छा ना हुआ तो माली का सारा परिश्रम व्यर्थ समझा जाता है। माली जमीन को खूब कमाता है और उसे मुलायम बनाता है। जमीन के सब प्रकार से अच्छी हो जाने पर वह भांति भांति के पुष्प और फल के वृक्षों को यथास्थान उसमें बिठाता है। प्रवीण माली द्वारा इस प्रकार सजाया हुआ बाग देखने में सुंदर मालूम होता है। बाग के मालिक की भी वहां बैठने की इच्छा होती है और आगंतुकों के भी। यह जीवन भी एक उद्यान के समान है। इसे सब प्रकार से संभाल कर रखना चाहिए ताकि इसकी स्वाभाविक प्रगति में किसी प्रकार का विघ्न उपस्थित ना हो। बहुत प्रकार की इच्छाओं से घिर जाने पर मनुष्य का जीवन बिना संभाली हुई वाटिका के समान हो जाता है। इच्छाओं की पूर्ति करने में वह परिश्रम करता है और उसमें संलग्न रहता है। सफलता निकट होती है पर प्रायः वह विफल हो जाता है। बहुत समय तक इस सुख प्राप्ति की लगन में लगे रहने के कारण उसे अनेकों प्रकार के अनुभवों से होकर गुजरना पड़ता है। सुख के बीच उसकी प्रतिक्रिया से उसे प्रत्यक्ष आघात पहुंचता रहता है, फिर भी वह उसी को सही जीवन समझता है।
दुख के बहुत बढ़ जाने पर जीवन कभी-कभी उसे भार मालूम होता है। इस घबराहट के बीच उसके मन में एक ही धुन रहती है कि विपरीत स्थिति और दुख से किस प्रकार छुटकारा मिले। इसके लिए वह न करने योग्य कार्य भी कर डालता है। दुख के बहुत बढ़ जाने और बुद्धि पर उसका काबू नहीं रह जाता। मन की अतिशय खिन्न दशा में तो प्राणी शरीरांत तक चाहने लगता है। अशांत चित्त की यह बहुत ही मलिन दशा है। इसलिए दुख की साधारण दशा में होश के रहते हुए जब चित्त में सजगता उत्पन्न हो तो इस अवसर को हाथ से न जाने देना चाहिए। दुख के समय उत्पन्न हुई सजगता के चिरस्थायी बनाए रखने के लिए उचित प्रतिविधान करना चाहिए। धन्यवाद। ओम शांति। क्रमशः। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें।